कंपनी के निर्माण के लिए जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स या महत्वपूर्ण प्रलेखों की जिनकी आवश्यकता होती है, उसमें हमने पहले जैसे कि आपने देखा कि हमने देखा पार्षद सीमा नियमन, जिसे हम इंग्लिश में मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन कहते हैं, और दूसरा आपने देखा पार्षद अंतर नियमन, यानी जिसे हम आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन कहते हैं। तीसरा एक डॉक्यूमेंट आता है जिसे हम कहते हैं प्रॉस्पेक्टस, इंग्लिश में और हिंदी में प्रविवरण। अब ये बच्चों प्रविवरण क्या हुआ होता है, सवाल ये उठता है। Prospectus as a common word आप जानते हैं कि जैसे हम इन जनरल एक एग्जाम्पल लेके चलें या उदाहरण लेके चलें तो जब आप किसी कॉलेज में एडमिशन लेने जाते हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, चाहे मेडिकल हो या कोई भी कॉलेज हो, तो वो कॉलेज क्या करते हैं, अपने कॉलेज की एक प्रॉस्पेक्टस जारी करते हैं, ठीक है। अब ये प्रॉस्पेक्टस में क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं? इन प्रॉस्पेक्टस में उस ऑर्गेनाइजेशन या उस इंस्टीट्यूट या उस कॉलेज की स्थापना से रिलेटेड सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं कि इसकी स्थापना कब हुई, इस कॉलेज में जो है चेयरमैन कौन है, इसके डायरेक्टर्स कौन हैं, इसमें कितने फैकल्टी मेंबर्स हैं या कौन-कौन से स्टाफ हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स हैं, इस कॉलेज में क्या-क्या फैसिलिटी दी जाएगी। साथ ही साथ क्या होता है कि इस कॉलेज या इस ऑर्गेनाइजेशन का जिसका प्रॉस्पेक्टस है उसका मिशन, विजन और ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। तो मतलब ये सारी चीज़ें मिला करके एक प्रॉस्पेक्टस बनता है। तो ये कॉलेज लेवल की बात हुई। अब हम एक व्यावसायिक कंपनी की बात करें तो जब कोई कंपनी अपने लिए प्रॉस्पेक्टस बनाती है तो उस प्रॉस्पेक्टस के अंदर उन सभी चीज़ों की घोषणा होती है जो कि फंड को या पूंजी के लिए या ऋण के लिए जनता को आमंत्रित करे कि भाई आप यहाँ से अंश जो है, अंश ऋण जो है उसको खरीदें और इसके शेयर होल्डर्स बने। तो हम कह सकते हैं कि इस प्रॉस्पेक्टस को जो है इसकी रचना इसीलिए की जा सक जाती है ताकि धन का या पूंजी का निर्माण किया जा सके, क्योंकि किसी भी व्यवसाय को चलाने के लिए जो धन या पूंजी होती है वो एक रक्त की तरह कार्य करती है। अब हम प्रविवरण को और अच्छी तरीके से समझे तो जो प्रॉस्पेक्टस या प्रविवरण होता है वो एक निजी कंपनी के द्वारा बनाना बहुत ज़रूरी नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जो निजी कंपनी होती है समामेलन या रजिस्ट्रेशन के बाद तुरंत अपना व्यवसाय आरंभ कर सकती है। ये किन के लिए आवश्यक होता है? अंश पूंजी वाली सार्वजनिक कंपनियों के लिए ज़रूरी होता है जो कि जनता से पूंजी को एकत्रित करना चाहती हैं। तो इसके माध्यम से वो क्या करती हैं कि अंश पूंजी से रिलेटेड सारे जितने भी डिटेल्स रहते हैं उनको प्रविवरण में मेंशन करती है और ये जो प्रविवरण के माध्यम से वो जनता से क्या करती है, मदद ले सकती है पूंजी एकत्रित करने के लिए। वो क्या कर सकती है कि अपने जितने भी अंश पूंजी के ऋण पत्र है वो उनको सेल कर सकती है या विक्रय कर सकती है, जिसके माध्यम से जनता जब उसे खरीदेगी तो उसके बदले वो क्या करेगी, धन देगी या पूंजी देगी, जिससे क्या होगा कि कंपनी के पूंजी में वृद्धि होगी। तो हम अगर इसको समझें तो ये प्रॉस्पेक्टस जो होता है वो एक निजी कंपनी के द्वारा जारी करना ज़रूरी नहीं होता या निजी कंपनी से जारी नहीं करती, बल्कि एक सार्वजनिक कंपनी के लिए जो कि पूंजी एकत्र करने के लिए आवश्यक होती है। अब अगर हम देखें तो प्रविवरण के उद्देश्य क्या हैं। प्रविवरण जो होता है वो अंशों व ऋण पत्रों को खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित करना होता है। दूसरी चीज़, उन शर्तों का ब्यौरा देता है जिस पर जनता को अंशों व ऋण पत्रों पर खरीदने के लिए आमंत्रित किया जाता है। तीसरी चीज़ ये होती है कि इस आशय की घोषणा करना कि प्रविवरण में लिखी बातों के लिए कंपनी के संचालक उत्तरदायी होंगे। तो ये तीन बिंदु मैंने आपसे चर्चा किए कि जो तीन बिंदु होते हैं वो इसके उद्देश्यों के अंतर्गत आते हैं, जिसलिए प्रविवरण का निर्माण किया जाता है या प्रॉस्पेक्टस का निर्माण किया जाता है। अब प्रविवरण की आवश्यकता क्यों है? जैसे कि अभी तक आपने जाना कि एक निजी कंपनी है, उसे इन प्रविवरणों की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि जैसे ही समामेलन होता है वो उसके तुरंत बाद अपना व्यवसाय आरंभ कर सकती है। और प्रविवरण के उद्देश्य में जैसे कि हमने जाना कि इसमें जो होता है कंपनी के अंश व ऋण पत्रों का ब्यौरा होता है, उनको खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित किया जाता है और उन शर्तों का भी ब्यौरा दिया जाता है जिस पर जनता को अंशों पर ऋण पत्रों को खरीदना के लिए आमंत्रित किया जाएगा। और साथ ही साथ जैसे कि मैंने उद्देश्य में तीसरा उद्देश्य भी आपको यह बताया कि इसमें यह भी मेंशन होता है कि इसके लिए जो इस कंपनी के संचालक हैं वो उत्तरदायी होंगे, जो भी अगर इस प्रविवरण में लिखी हुई बातों से जो भी लाभ या हानि होती है उसके लिए इस कंपनी के जो संचालक हैं वो जो हैं वो उत्तरदायी होंगे। तो अगर इसी को हम समझें तो प्रविवरण की आवश्यकता जो है वो अंशों व ऋण पत्रों को खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित करने से ही होती है। और एक बात, यदि हम प्रविवरण की आवश्यकता को और अच्छे तरीके से समझें तो इसमें यह भी समझ सकते हैं कि यदि अंशों द्वारा सीमित सार्वजनिक कंपनियां जो होती हैं वो पूंजी जनता से प्राप्त करती हैं, जैसे कि आप अभी तक अच्छे तरीके से जानते हैं, तो उसके लिए प्रविवरण निर्गमित करना अनिवार्य है। लेकिन वे कंपनियाँ जिनके संचालक जो होते हैं वो पूंजी स्वयं अपने साधनों से एकत्रित करते हैं, उनके लिए ये प्रविवरण जो होता है निर्गमित करना आवश्यक नहीं होता है, जैसे कि निजी कंपनियों के लिए नहीं होता है। लेकिन जो हम बात कर रहे हैं सार्वजनिक कंपनियों के क्षेत्र में, तो वहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो प्रविवरण होते हैं वो रजिस्ट्रार के पास स्थानापनन विवरण पत्र भेजना पड़ता है। उसके लिए भी उन्हें विवरण या प्र सॉरी उसके लिए भी उन्हें प्रविवरण जो है उसकी आवश्यकता होती है। मतलब कि अगर आप इसे एक सीधी सादी भाषा में समझें कि यदि कोई अंशों द्वारा सीमित सार्वजनिक कंपनी है जिन्हें जनता से पूंजी की आवश्यकता है, और ये पूंजी कैसे वो इकट्ठा करेंगी, जनता को अपने अंशों व ऋण पत्रों को विक्रय करके, है ना, उसके लिए क्या करेंगी, वो प्रविवरण पत्र जारी करेंगी, वहाँ पर वह आमंत्रण भेजेंगी, उनमें सारे शर्तें होंगी कि किस बेसिस पे आपको ये ऋण मिलेगा, साथ ही साथ इसके लिए उत्तरदायी कौन होगा, ये सारी चीज़ें होंगी। और ये कब होगी कि उन सार्वजनिक कंपनियों के लिए होगी कि वे सार्वजनिक कंपनियाँ जो अंशों द्वारा सीमित होती हैं और जनता के द्वारा पूंजी एकत्रित करनी जाती हैं, तो वे लोग क्या करेंगी, ये प्रविवरण पत्र जारी करेंगे। लेकिन वे कंपनियाँ यानी वे सार्वजनिक कंपनियाँ जो कि स्वयं से पूंजी एकत्रित कर सकती हैं, उन्हें इस तरीके से जो है जनता से पूंजी की आवश्यकता नहीं होगी। वे कंपनियाँ भी अपनी प्रविवरण इसलिए जारी करेंगी क्योंकि उन्हें क्या करना होगा, रजिस्ट्रार के पास प्रविवरण का स्थानापनन विवरण पत्र प्रस्तुत करना होता है, इसलिए इन कंपनियों को भी क्या करना पड़ता है, प्रविवरण की आवश्यकता होती है। अब हमने प्रॉस्पेक्टस यानी प्रविवरण होता क्या है वो जान लिया, साथ ही साथ प्रविवरण के उद्देश्य क्या हैं वो अच्छी तरीके से जान लिया। इसके बाद हमने जाना कि प्रविवरण की आवश्यकता क्यों है। ठीक है, अगर हम प्रविवरण के लक्षणों को देखें तो कुछ लक्षण इस प्रकार होते हैं कि प्रविवरण जो होता है एक प्रलेख यानी डॉक्यूमेंट होता है जिसे विवरण पत्रिका के रूप में निर्गमित किया जाता है। ठीक है, विवरण पत्रिका यानी उसमें क्या होगा, सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी उस कंपनी के सारी इंफॉर्मेशन, जिसके द्वारा क्या होगा कि अगर वह जनता के द्वारा अंशों व ऋण पत्रों को खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित करते हैं या उनको आमंत्रण पत्र भेजते हैं तो उनके सारे डिटेल्स उस प्रविवरण में या उस प्रविवरण प्रॉस्पेक्टस जिसे हम डॉक्यूमेंट कह रहे हैं उसमें अंकित होंगे या लिखे गए होंगे। दूसरी चीज़, यह प्रलेख किसी सूचना, परिपत्र तथा विज्ञापन आदि के रूप में हो सकता है।
तीसरी चीज़, यह किसी समामेलित संस्था द्वारा ही जारी किया जा सकता है। चौथी चीज़, जो प्रविवरण होता है, जैसे कि मैंने अभी तक आपको बताया है, ये अंशों व ऋण पत्रों को खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित करने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ इस प्रविवरण पत्र में उन शर्तों का ब्यौरा दिया जाता है जिन पर जनता को अंशों पर ऋण पत्रों को खरीदने के लिए आमंत्रित किया जाएगा। और यहाँ पर जो पूरी तरीके से होल एंड से सोल उत्तरदायी कौन होता है, वो कंपनी का संचालक होता है। तो बच्चों, इस तरीके से हमने प्रविवरण के लक्षण को भी जाना कि ये डॉक्यूमेंट अपने आप में कितना इम्पोर्टेंट है या उसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं। ठीक है, अब प्रविवरण की आवश्यकता, लक्षण और उसके कॉन्सेप्ट को जानने के बाद आइए हम देखते हैं प्रविवरण में और भी कौन से महत्वपूर्ण बिंदु सम्मिलित किए गए हैं। अब हम देखते हैं कि जो प्रविवरण है उसका निर्गमन कौन कर सकता है। बच्चों, ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि प्रॉस्पेक्टस कौन जारी कर सकता है। तो इसके बहुत ही सिंपल आंसर्स हो सकते हैं कि जो कंपनी है वो खुद भी जारी कर सकती है, या कंपनी का निर्माण जिस व्यक्ति ने किया है वो जारी कर सकता है, या कंपनी के निर्माण में जो व्यक्ति संलग्न है अगर उसकी इच्छा है तो उसकी इच्छा के मुताबिक अगर कोई व्यक्ति उसको मदद करना चाह रहा है तो वह भी कर सकता है। साथ ही साथ कंपनी की ओर से और भी कोई व्यक्ति जो कि उस कंपनी में कार्यरत है या उस कंपनी के निर्माण से उसका सीधा संबंध है, वो व्यक्ति भी क्या कर सकता है, कंपनी का प्रविवरण को निर्गमित कर सकता है। और ऐसे व्यक्ति जो कि कंपनी के निर्माण में रुचि रखते हैं, वे व्यक्ति भी कंपनी का प्रविवरण निर्गमित कर सकते हैं। साथ ही साथ वे व्यक्ति जो कंपनी के निर्माण में रुचि रखते हैं और उनकी ओर से कोई अन्य व्यक्ति भी प्रविवरण को निर्गमित कर सकता है। और ऐसे व्यक्ति या कंपनी प्रविवरण को निर्गमित कर सकते हैं जिसे जनता को पुनः विक्रय हेतु अंशों का आवंटन किया गया हो। तो बच्चों, ये कुछ बिंदु थे या कुछ ऐसे पॉइंट्स हम कह सकते हैं जो कि ये बताते हैं कि प्रविवरण का निर्गमन कौन-कौन कर सकते हैं। तो प्रविवरण का निर्गमन जो है कंपनी के निर्माण में जितने व्यक्ति लगे हुए हैं और उन व्यक्ति की इच्छा के अनुसार अगर कोई दूसरा व्यक्ति भी उसमें रुचि रखता है तो वो भी कर सकते हैं। इसका अगर हम समरी या निष्कर्ष निकालें तो यही निकलता है। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं और इसका अगला बिंदु देखते हैं कि प्रविवरण का निर्गमन कब आवश्यक नहीं होता।
तो धारा छप्पन के अनुसार हम कुछ बिंदुओं को देखेंगे कि जो ये बताते हैं कि प्रविवरण का निर्गमन कब आवश्यक नहीं होता। जब कंपनी एक निजी कंपनी होती है तब जो होता है कंपनी का निर्गमन आवश्यक नहीं होता। ठीक है, दूसरी चीज़, जब किसी व्यक्ति को कंपनी के अंशों एवं ऋण पत्रों के अभिगोपन का सद्भावना निर्माण दिया जाता है तब भी क्या होता है कि प्रविवरण निर्गमन की आवश्यकता नहीं होती। तीसरी चीज़ होती है कि जब अंश तथा ऋण पत्र जनता को प्रस्तावित नहीं किए जाने हो तभी भी हमें क्या होता है कि प्रॉस्पेक्टस को निर्गमित करने की आवश्यकता नहीं होती। चौथी चीज़ है कि जब अंश तथा ऋण पत्र खरीदने का प्रस्ताव कंपनी के विद्यमान सदस्यों को दिया जा रहा है उस सिचुएशन में भी जो है कंपनी के जो प्रविवरण है उनको निर्गमन की आवश्यकता नहीं होती। और अंतिम बिंदु जो है वो कहता है जब इसी प्रकार के अंश कंपनी द्वारा पहले ही जारी किए जा चुके हों तथा उसका किसी भी मान्यता प्राप्त कंपनी के साथ अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट हो तो उस सिचुएशन में भी क्या होता है कि कंपनी का जो प्रविवरण पत्र है उसमें निर्गमन की आवश्यकता नहीं होती। तो अगर हम इसे सिंपल या सही भाषा में समझें, सीधी सादी भाषा में अगर समझें, जो है कंपनी है उससे अगर संबंध हो तो उस स्थिति में भी क्या होगा कि कंपनी जो है उसको या अगर ऐसी स्थिति में जिससे स्कंद विनिमय केंद्र में लेन देन होता है तो ऐसी स्थिति में भी क्या होता है कि प्रविवरण जो है उसका निर्गमन उसकी आवश्यकता नहीं होती। तो हमने देखा अभी तक कि प्रविवरण जो है उसका निर्गमन कौन कर सकता है, साथ ही साथ प्रविवरण का निर्गमन आवश्यक कब नहीं होता। तो धारा 56 के अंदर ये कुछ पॉइंट्स थे जिसे आपने देखा और जाना कि इन पॉइंट्स में जो बातें लिखी गई हैं और जो मैंने आपको समझाई हैं उसके अंतर्गत ये ये सिचुएशन जब पैदा होती है तब प्रॉस्पेक्टस जारी कर, जारी करने की आवश्यकता नहीं होती। अब बात आती है कि प्रविवरण का स्वरूप तथा विषय सामग्री यानी फॉर्म्स एंड कंटेंट क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो अगर हम इसको देखें, इसका विवरण को देखें तो प्रविवरण जो होता है कंपनी के मुख्य उद्देश्य तथा सीमा नियमन पर हस्ताक्षरकर्ताओं के नाम होते हैं। इन शॉर्ट अगर हम इसको समझें तो प्रविवरण जैसे मैं आपको बताया इसमें कंपनी की सारी डिटेल्स होती हैं। ठीक है, मैंने आपको बताया इसमें इसके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, मिशन होता है, विजन होता है, तो ये उद्देश्य से रिलेटेड चीज़ें हो गई। अब बता रहा है सीमा नियमन पर हस्ताक्षरकर्ताओं के नाम, मतलब इसमें chairman, board of directors, share holders, ये सारे लोग सम्मिलित होंगे जो कि उन मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन तथा आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में जिनके हस्ताक्षर थे उनकी सारी डिटेल्स होंगी, उनका नाम, पता, उनका ऑक्यूपेशन, दूसरा व्यवसाय अगर कुछ कर रहे होंगे तो, तो वो सारी डिटेल भी जारी रखने के लिए प्रविवरण के स्वरूप के अंतर्गत उसे निहित किया जाता है। दूसरी चीज़, अंश पूंजी की बात अगर हम करें तो कंपनी के अधिकृत और निर्गमित की जाने वाली अंश पूंजी का विवरण दिया जाता है इसमें कि कंपनी के में कितनी अधिकृत होगी, मतलब कंपनी के नाम पर कितनी अंश पूंजी रखी जाएगी तथा कितनी अंश पूंजी को जनता के लिए निर्गमित किया जाएगा, कि जनता को आमंत्रित किया जा रहा है कि इन अंश पूंजी को आप खरीदिए, जिससे कि पूंजी का निर्माण किया जा सके। दूसरी चीज़, अंशों के प्रकार, प्रत्येक प्रकार के अंशों की संख्या और अंशधारियों के अधिकार। इसके अंतर्गत कि अंश कितने प्रकार के होंगे, ठीक है, अंशधारी हैं उनको किस प्रकार के अधिकार प्राप्त होंगे और प्रत्येक प्रकार के अंशों की संख्या क्या होगी, किस हिसाब से उनका निर्गमन किया जाएगा या वितरण किया जाएगा, यह उसमें उल्लेख होगा जहाँ पर अंश पूंजी की बात आती है। फिर बात आती है कि यदि शोध्य पूर्वाधिकार अंशों का निर्गमन किया गया है तो उनके संख्या शोधन की तिथि तथा विधि आदि, मतलब अगर इस तरह के डिसीजंस लिए जा रहे हैं तो उसमें उनकी डेट भी मेंशन होगी और किस मेथड का यूज़ करके ये जो एक्टिविटी है उसको परफॉर्म किया जाएगा वो उसमें सम्मिलित किया जाएगा। तो ये दूसरा बिंदु था या दूसरा कंटेंट था जो कि किसमें होता है, प्रविवरण में होने चाहिए, उसके स्वरूप में होना चाहिए। तीसरी बात आती है प्रबंधकीय अधिकारियों की। अब इसमें मैनेजीरियल लेवल के लोग होंगे, चेयरमैन होगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे और बहुत सारे ऐसे अधिकारी होंगे, उन सभी के नाम, पते, साथ ही साथ अगर चेयरमैन और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स किसी और व्यवसाय में एंगेज हैं तो वो सारी डिटेल्स भी होंगी। इसके अलावा उनका जो पूरा मैनेजीरियल लेवल होगा, टॉप से लेकर के बॉटम तक उनके सारे आ, उसमें लिखित होंगे नाम तथा उनका डेजिग्नेशन होगा, साथ में उनका हस्ताक्षर भी होगा। तो ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड होती। अगर हम इसे एक अच्छे उदाहरण के माध्यम से देखें तो अगर आप किसी कॉलेज का प्रॉस्पेक्टस उठाते हैं तो उस प्रॉस्पेक्टस के अंतर्गत अगर हम अधिकारियों की बात करें तो सबसे पहले चेयरमैन, चेयरमैन के वर्ड्स होते हैं, उनकी फ़ोटो लिखी होती है, साथ में उनके वर्ड्स के बाद क्या होता है, उनका एक सिग्नेचर होता है, ठीक है। साथ ही साथ उसके बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के नाम होते हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के नाम के बाद उनके वर्ड्स होते हैं जो कंपनी के या ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को किस तरीके से फुलफिल किया जाएगा या अचीव किया जाएगा उसको बताते हैं, उनके वर्ड्स दिए होते हैं और लास्ट में उनके सिग्नेचर्स या इनिशियल्स दिए होते हैं।
अब जब हमने बात कर ली कि किसी कॉलेज के चेयरमैन और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की, फिर बात आती है प्रिंसिपल की। वहाँ प्रिंसिपल कौन है, उनके नाम, फिर उनके वर्ड्स जो कॉलेज के ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने में मदद करेंगे और कॉलेज को और बढ़ा, आगे बढ़ाने में मदद करेंगे, तो उनके हस्ताक्षर होंगे। उसी प्रकार अगर हम आगे चलें तो फिर डीन की बात आती है, डीन के इसमें भी सेम प्रोसेस होगा। फिर रजिस्ट्रार की बात आती है। साथ ही साथ अब इसके बाद क्या होता है कि इनके हस्ताक्षर होते हैं क्योंकि ये उच्च लेवल के अधिकारी होते हैं। अब प्रविवरण जब हम कॉलेज की बात कर रहे हैं एज ए एग्जाम्पल लेकर के, उदाहरण लेकर के, तो वहाँ पे वहाँ के फैकल्टीज़ यानी स्टाफ की बात आती है कि इस कॉलेज को, अगर हम किसी कॉलेज की बात कर रहे हैं तो इस कॉलेज में कितने डिपार्टमेंट हैं और उस डिपार्टमेंट में कितने फैकल्टी हैं, उनमें कितने एच ओ डीज़ हैं, तो उनके सारे डिटेल्स, उनके सिग्नेचर्स, अगर उनके वर्ड्स पॉसिबल हुए तो नहीं, इन केस नहीं तो उनके नाम, उनकी फ़ोटो विथ उनका डेजिग्नेशन मेंशन होता है। तो ये सारे जो होते हैं प्रबंधकीय अधिकारी होते हैं। अगर हम इसे कंपनी लेवल पे समझें तो जितने भी chairman, board of directors, share holders और मैनेजरियल लेवल के लोग होंगे, उन सब अधिकारियों के नाम विद डेजिग्नेशन विद वर्ड्स क्या होंगे, उनके इनिशियल्स उस प्रविवरण में मेंशन होंगे, मतलब उनके हस्ताक्षर भी उसमें मेंशन होंगे। फिर बात आती है न्यूनतम अभिदान की। ये जो होता है वो मिनिमम अमाउंट होता है जो व्यवसाय शुरू करने के पहले क्या किया जाता है, इन्वेस्ट किया जाता है। ठीक है, किसी कंपनी के निर्माण में या कोई व्यवसाय शुरू करने के पहले जो मिनिमम अमाउंट हम या जो कंपनी के निर्माण करता है वो इन्वेस्ट करते हैं, उसे हम न्यूनतम अभिदान के अंतर्गत देते हैं। इसके बाद बात आती है कि अभिदान सूची का लिस्ट, ये जो लिस्ट होता है ये प्रविवरण जारी करने के बाद जो पांचवा दिन आरंभ होने से पहले नहीं हो सकता। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं अगले बिंदु की जो कि ज़रूरी होता है एज ए कंटेंट किसी भी प्रॉस्पेक्टस, कंपनी के प्रॉस्पेक्टस के लिए। तो उस उसमें आवेदन की आवंटन राशि के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। अब क्या-क्या जानकारी होनी चाहिए कि प्रत्येक अंश या आवेदन के आवंटन के समय देय राशि का उल्लेख किया जाना चाहिए। साथ ही साथ यदि पिछले वर्षों में कोई प्रविवरण जारी किया गया है तो प्रार्थित तथा आवंटित अंशों का विवरण भी दिया जाना चाहिए। इसके बाद आती है बात अगले कंटेंट की कि नकदी की अतिरिक्त प्रतिफल के रूप में निर्गमित अंश या ऋण पत्र के बारे में भी इसके फॉर्मेट में चर्चा की जानी चाहिए। फिर बात आती है कि अंश प्रीमियम। अब ये अंश प्रीमियम क्या होता है, जब किसी भी कंपनी का प्रविवरण का प्रकाशन होता है, ठीक है, तो उसके प्रकाशन की तिथि होती है, उसके दो वर्ष के अंदर निर्गमित किए गए अंशों का प्रीमियम की राशि के बारे में जब जानकारी दी जाती है तब उसे हम अंश प्रीमियम कहते हैं। जैसे कि आप अच्छी तरीके से जानते हैं बीमा का प्रीमियम है ना। आपने जब बीमा पढ़ा तो उसमें ये पढ़ा कि जब इंसान या व्यक्ति बीमाधारी बीमा लेता है तो वो क्या करता है, एक प्रीमियम पे करता है। तो जो वो कॉन्ट्रैक्ट बनता है बीमाधारी तथा बीमाकर्ता के बीच, उसमें ये मेंशन रहता है कि जितने का भी बीमा लिया जा रहा है उस पर कितना प्रीमियम बनेगा और उसे कितना समय तक पे करना पड़ेगा। तो उसी तरीके से अगर हम अंश प्रीमियम की बात करें, जब प्रविवरण बनता है उसके प्रकाशन की तिथि के दो वर्ष के अंदर निर्गमित किए जाने वाले अंश जो हैं उन पर प्रीमियम की राशि भी उसमें मेंशन की जाती है। फिर बात आती है अभिगोपक। अब अभिगोपक ये कौन लोग होते हैं, अभिगोपक किन को डिसाइड करना है जिन पर हम विश्वास कर सकें, ये कंपनी डिसाइड करती है। तो उसमें उन अभिगोपकों के विवरण भी प्रस्तुत किए जाते हैं। फिर नेक्स्ट बिंदु आता है, वो कहता है कि प्रारंभिक व्यय। अब इसमें वे राशि को इंक्लूड किया जाता है, उसमें अनुमानित राशि आती है। जैसे कि हम जैसे कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो हम ये सोचते हैं कि जब एट ए टाइम हम बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं तो इसमें फर्स्ट इन्वेस्टमेंट क्या होगा, ठीक है। और चूँकि इन्वेस्टर हम हैं तो हमें पता है कि एज ए इन्वेस्टर हम उसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लेकिन अब एक बड़ी कंपनी की जब स्थापना हो रही है तब जब उसमें प्रॉस्पेक्टस बनता है तब उसमें जो प्रारंभिक व्यय है वो कौन करेगा तथा उसमें अनुमानित राशि कितनी लगी लगी हुई है उसको भी मेंशन किया जाता है। मतलब दो चीज़ें हैं, एक तो कितनी राशि लग, लगाई गई है अनुमानित, उसको मेंशन किया जाएगा, साथ ही साथ उन व्यक्तियों के नाम भी मेंशन किए जाएंगे जो कि इस कंपनी के निर्माण कार्य में जिन्होंने प्रारंभिक व्यय किया है। तो ये तो कुछ पॉइंट्स हैं, आगे देखते हैं और कुछ पॉइंट्स जो कि इस प्रविवरण को बनाने के लिए एज ए फॉर्म और एज ए कंटेंट के रूप में ज़रूरी होते हैं। फिर हम बात करते हैं प्रवर्तक। प्रवर्तक कौन होते हैं? वे होते हैं जो कि राशि, जिनकी हम, जिन्हें हम राशि देते हैं, साथ ही साथ उनका कंपनी के हितों में कितना परसेंटेज योगदान है या उन, उनको कंपनी के हितों से क्या प्राप्त हो रहा है, ये चीज़ें भी हमें डिसाइड करनी होती है एज ए अगर हम कंपनी के निर्माणकर्ताओं में आते हैं तो जब कंपनी का प्रविवरण बनता है तो उसमें प्रवर्तकों को कितनी राशि प्रदान की जाएंगी, ये प्रवर्तक कौन होंगे और उनका हित क्या होगा, ये भी मेंशन किया जाएगा। फिर बात आती है अंकेशक यानी ऑडिटर्स की, कि ये ऑडिटर्स होंगे कौन, यहाँ जो ऑडिटर्स होंगे उनका ऑफिस, उनका पता, नाम और पता वो भी मेंशन किया जाएगा कि हर कंपनी में अपना एक इंडिविजुअल ऑडिटर होना ज़रूरी है, ठीक है। वो क्या करते हैं, सी हम कह सकते हैं वो कि ईयरली बेसिस पे क्या करते हैं कि कंपनी के जो बही खाते हैं उनको सुनियोजित करके एक कंपनी का वार्षिक लेखा जोखा तैयार करते हैं, इसीलिए इन अंकेशकों की आवश्यकता होती है। फिर बात आती है व्यवसाय का विवरण। उसमें व्यवसाय की प्रकृति क्या है, व्यवसाय जो है वह किस स्थान पर स्थापित किया गया है, कितने वर्षों से चल रहा है, और साथ ही साथ व्यवसाय में जो इम्पोर्ट, अगर इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का है तो वो ठीक है, और और किन कंपनियों से वो संबंधित है। साथ ही साथ वो कंपनी का अगर प्रोडक्शन हाउस है तो उस कंपनी का रॉ मटेरियल कहाँ से आ रहा है, वो कंपनी जो है अपना अंतिम उत्पाद कहाँ भेज रही, ये सारी चीज़ें यानी व्यवसाय का जो विवरण है उसके अंतर्गत सम्मिलित होगा। फिर बात आती है क्रय की गई संपत्ति की। अब जब कंपनी का निर्माण होता है तो उस समय कौन-कौन सी संपत्तियों को क्रय किया हो सकता है भूमि, भवन, मशीनें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को अगर नगद में खरीदा गया है तो उसका विवरण विद बिल्स, साथ ही साथ अगर ये लीज पे या पट्टे पे लिए गए हैं तो उसके भी डॉक्यूमेंट्स को इसमें क्या किया जाएगा, एंगेज किया जाएगा या इसमें मेंशन किया जाएगा कि ये जो संपत्तियां हैं ये क्रय की गई हैं या लीज पे ली गई हैं। अगला बिंदु कहता है अंत नियमों में प्रतिबंध। अब इसमें क्या होता है कि इस प्रतिबंध के अंतर्गत जितने भी लोग उस कंपनी से जुड़े हुए हैं उनको बोलना, अपने मत रखने का अधिकार, साथ ही साथ अंशों के हस्तांतरण से लेकर के जितने भी अधिकार प्राप्त हैं वो सारी चीज़ें जो अंतर नियम बनाए गए हैं मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, उसके अंतर्गत किन लोगों के नाम मेंशन किए गए हैं उसकी जानकारी भी प्रविवरण में मेंशन की जाती है। फिर बात आती है लाभों या सं, संचिति का पूंजीकरण। अब इसके अंतर्गत जो कंपनी लाभ अर्जित कर रही है वो आगे चल कर के अर्जित लाभों को किस तरीके से उपयोग में लाएगी, किस बेसिस पे वो लाभों को वितरित करेगी, चाहे वो शेयर होल्डर्स को देगी या किसी अन्य जगह अगर उसको विनियोग करना होगा, किसी नया व्यवसाय शुरू करना होगा, तो वो लेवल या वो मार्किंग कहाँ से होगी जहाँ से इतना लाभ कमाने के बाद वो अपना नया व्यवसाय शुरू कर सकती है या नया इन्वेस्टमेंट प्लान कर सकती है, और अपने अर्जित लाभों को अपने शेयर होल्डर्स में किस तरीके से वितरित करेगी या कितने परसेंटेज पे वितरित करेगी, ये सारी चीज़ें भी उस प्रविवरण में मेंशन होगी। फिर बात आती है निरीक्षण का समय व स्थान। अब इसके अंतर्गत किसी भी कंपनी को निरीक्षण के समय व स्थान की पूरी जानकारी, मतलब पता और समय, उसकी पूरी जानकारी भी प्रविवरण में मेंशन की जाती है। और अंतिम बिंदु आता है महत्वपूर्ण अनुबंध।
कंपनी के निर्माण के समय जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बनाए जाते हैं, उसके अंतर्गत जिन लोगों से उनके अनुबंध तैयार किए जाते हैं, यानी उसमें दलाल भी शामिल हो सकते हैं, उसके अलावा जो विक्रेताएँ विक्रेता हैं वो भी जो है वो शामिल हो सकते हैं। अगर उनका किसी विदेशी कंपनी सलाहकार से अगर उनकी कोई कॉन्ट्रैक्ट बने हैं वो भी शामिल हो सकते हैं। मतलब वे सारे लोग जो कि उस कंपनी के निर्माण के लिए किसी न किसी कॉन्ट्रैक्ट से उस कंपनी से जुड़े हुए हैं, उन सभी लोगों के नाम, पते और वो किस तरीके से जुड़े हुए हैं, ये सारा प्रविवरण में विस्तृत रूप से वर्णित रहता है। तो बच्चों, इस तरीके से आपने देखा कि प्रविवरण के निर्माण के समय कौन-कौन से मुख्य बिंदुओं को सम्मिलित किया जाता है या कौन-कौन से कंटेंट उसमें सुनिश्चित किए जाते हैं। और बच्चों, इस तरीके से हम कंपनी निर्माण और कंपनी के निर्माण को किस तरीके से किया जाता है, साथ ही साथ उसके निर्माण में जो है किस तरह के डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है, इसकी चर्चा करी। ये जो चैप्टर आप अभी देख रहे हैं, ये चैप्टर थोड़ा सा क्रिटिकल है। आशा है मैंने इसे आपको आसानी से समझाने में मदद की है और आशा करती हूँ कि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से समझ भी आया होगा।